Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आपको MasterChef dress बनाना बता रही हूँ। इसमें हम Cap और apron की सिलाई करेंगे। उसके लिए हमने कपड़ा लिया, यहाँ पे सेवन इंच लेंथ ले रही हूँ इसकी, और जहाँ पे सेवन इंच आया था वहाँ से एक बार और फोल्ड करेंगे तो ये फोर लेयर में हो गया है। अब यहाँ जो कॉर्नर है उससे हम सेवन इंच का इसमें राउंड देंगे। ये हमने सेवन इंच राउंड पे मार्किंग कर दी है। अब यहीं से इसको कट कर लेंगे। अब फिर से एक बार इसको फोल्ड करेंगे और फोल्ड साइड से हम टू इंच पे निशान लगाएंगे। निशान लगाने के बाद वहाँ तक हम इसको कट कर देंगे। अब हम इसकी पट्टी कट करेंगे। ये हमने ट्वेंटी वन इंच लेंथ ली है और फोर इंच विड्थ ली है। Cap की कटिंग हो गई है। अब हम करेंगे apron की कटिंग। इसके लिए कपड़े को डबल कर लेंगे। यहाँ पे डबल में मैं सेवन इंच इसकी विड्थ ले रही हूँ, सिंगल में फोर्टीन और लेंथ लेंगे इसकी एटीन, एटीन इंच। अब यहीं से इस कपड़े को काट करके अलग कर लेंगे और ऊपर से फोल्ड साइड में मार्किंग कर रही हूँ थ्री पॉइंट फाइव इंच पे और इसमें नीचे में फाइव इंच। अब हम इसको तिरछा मिला देंगे। जहाँ पे हमने निशान लगाया था वहाँ से इसकी कटिंग करेंगे। ये apron की कटिंग भी हो गई है। अब हम एक स्ट्रिप और कट करेंगे। ये है सेवनटीन इंच लेंथ की और थ्री इंच विड्थ की। दोनों की कटिंग कंप्लीट है। अब हम इसकी सिलाई करते हैं। पहले apron की सिलाई करेंगे। इसमें ऊपर से हम इसको मोड़ लेंगे। अब दोनों साइडों से इसी प्रकार से मोड़ करके थोड़ा सा पतला मोड़ेंगे और सिलाई लगा लेंगे। ये सिलाई हमें दूसरे छोर तक लगानी है, साइड में भी और नीचे भी। इसकी चारों तरफ की सिलाई कंप्लीट है। अब हम इसके ऊपर की स्ट्रिप अटैच करेंगे जो हमने सेवनटीन इंच लेंथ की ली थी। इसको ऐसे डबल करके सिल देंगे। सिलने के बाद हम इसको दोनों साइड में यहाँ पे अटैच करेंगे। इसके अटैच करने के बाद हम साइडों में यहाँ पे पतली पट्टियाँ अटैच करेंगे। अब सेंटर से हम नीचे की साइड में लेंगे छः इंच, छः इंच पे मार्किंग कर लेंगे और इतने ही लेंथ का एक कपड़ा लेंगे। ये हम पॉकेट के लिए यूज़ कर रहे हैं, आप इसको जितना लंबा और चौड़ा चाहें उतना लगा सकते हैं। ये मैंने सिक्स बाई सिक्स का यहाँ पे लगाया है।
इसको तीनों साइड से ऐसे मोड़ करके किनारे के ऊपर से सिलाई लगा देंगे। पॉकेट भी कंप्लीट हो गई है। फ्रेंड्स, आपको वीडियो पसंद आती है तो उसको लाइक और शेयर ज़रूर करें। अब हम कैप की सिलाई करेंगे। ये जो कट है उसके नीचे में एक स्क्वायर पीस रखेंगे और यहाँ से सिलाई लगा देंगे। अब जो निशान था ये उसी में से स्क्वायर कट, उसकी कट कर लेंगे कपड़े की और इसको दूसरी साइड में मोड़ करके सिलाई लगा देंगे। ऐसे मोड़ेंगे और यहाँ किनारे से सिलाई लगाएंगे। और फ्रेंड्स, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन भी ऑन करें। अब एक सिलाई इसमें और लगा देंगे अंदर वाली स्ट्रिप को दबाते हुए। अब हम इसके चारों तरफ कच्चा टाँका लगाएंगे सुई धागे से। ये हमने जितना सिर का राउंड है उसके बराबर लेना है। ये कच्चा टाँका हो गया है। अब इसकी लेंथ नाप लेते हैं। ये 9.5 इंच यानी कि 19 आया है। तो हम जो स्ट्रिप लेंगे वो लेंगे 20 इंच की, 1 इंच एक्स्ट्रा। दोनों साइडों से इसको सिलाई लगा लेंगे पतला सा। और अब हम इसको कैप के साथ अटैच करेंगे। पहले एक साइड से करेंगे। अब जो कच्चे धागे के लिए हमने धागा यूज़ किया था उसको काट करके निकाल देंगे और दूसरी साइड से भी पट्टी को मोड़ करके सिलाई के ऊपर लगाते हुए सिल देंगे। जो पहले हमने सिलाई लगाई थी उसको अंदर में दबा देंगे और इसमें हम दो सिलाइयाँ लगाएंगे। ये दोनों सिलाई कंप्लीट हो गई हैं। अब एक डोरी लेंगे हम, जो नीचे खुला हुआ हिस्सा है उसमें दोनों साइड में लगा देंगे, बांधने के काम आएगी। तो फ्रेंड्स, हमारी MasterChef dress रेडी है। Please like and share my.